SHAMBHU KUMAR SINGH और आप देख रहे हैं National Dastak. लखनऊ में रेलवे क्वार्टर में बड़े अधिकारी आर डी वाजपेयी के घर में घुसकर उनकी और उनके बेटे की हत्या कर दी जाती है। आज उनका जन्मदिन था, लेकिन इस देश की मीडिया कोई सवाल नहीं पूछेगा कि जंगल राज है कि नहीं है। अगर यही कोई गैर बीजेपी शासित राज्य होता तो ये सवाल पूछा था। सोचिए, जो मीडिया sushant singh rajput सुसाइड करते हैं उनकी जांच होनी चाहिए, उनको न्याय मिलना चाहिए। उसको लेकर जिस तरह से मीडिया खबर चला रही है, इसका मतलब है कि वहां गैर बीजेपी की सरकार है, udhav thackeray की सरकार है, बीजेपी वहां सरकार बनाना चाहती है। तो इस देश की जो मीडिया है वो तभी ईमानदारी से पत्रकारिता करती है जब केंद्र में या राज्य में उनकी सरकार हो जो गैर बीजेपी की सरकार है, गैर रामराज वाली सरकार है, गैर सवर्णों की सरकार है। अगर सवर्णों में भी mamata banerjee हैं, naveen patnaik हैं, तो आपसे सवाल पूछे जाएंगे। तो सोचिए मीडिया का चरित्र कैसा है। इस देश में aaj tk ने टॉप सबसे बेहतर सीएम का अवार्ड थमाया है। और आज रोहिणी सिंह ने जिस तरह से कहा था कि आप जब तक MODI से मीडिया से नहीं लड़ेंगे, मीडिया से नहीं लड़ेंगे, तब तक आप MODI को हरा नहीं पाएंगे, क्योंकि MODI ही मीडिया है, मीडिया ही MODI है। आप कल्पना कीजिए कि अगर यही घटना जिस तरह से आज मैंने आपको एक बुलेटिन में दिखाया था कि किस तरह से सुबह दस बजे तक सात हत्याएं हो चुकी है, लखनऊ में दिन दहाड़े घर में घुसकर गोली मारी जा रही है, ये है रामराज। आप कल्पना कर सकते हैं, गाड़ी दिखाया था किस तरह से नेम प्लेट पर सिंगर लिख के लोग सरेआम लखनऊ की सड़कों पर चलते हैं। तो ये जानबूझकर सब कुछ किया जा रहा है और जाति विशेष के लोग जो हैं वो गुंडाई कर रहे हैं, जाति विशेष के लोगों को बचाया जा रहा है। आप सोचिए, कल्पना कीजिए जब इस देश में ब्राह्मणों की यूपी में हत्या हो रही है, जिस तरह से सरेआम S C, S T, OBC, minority की क्या हश्र होता होगा, जिनका एफआईआर तक नहीं लिखा जाता है, जिनके मुकदमे नहीं चलाए जाते हैं। और मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, मुझ पर कल एफआईआर, यूपी एफआईआर प्रदेश है, लेकिन किन के खिलाफ? पत्रकारों के खिलाफ। किन के खिलाफ? जो एक्टिविज्म कर रहे हैं उनके खिलाफ। किन के खिलाफ? जो सरकार से सवाल पूछ रहे हैं उनके खिलाफ, प्रशांत कनौजिया के खिलाफ, पूर्व आईएएस के खिलाफ। तो यूपी में राम राज नहीं है, डिक्टेटरशिप चल रहा है। ये वही yogi जी हैं जिनको एक बार दो घंटे पुलिस ने बैठाया था, तो इन्होंने विशेषाधिकार हनन का नोटिस दिया था और संसद में फूट के रोए थे। और किस तरह से वहां पुलिस का दुरुपयोग किया जा रहा है और गुंडे सरेआम घर में घुसकर गोली मार के चले जाते हैं, लेकिन कोई सवाल नहीं पूछता। मैं इस देश के एससी, एसटी, ओबीसी, माइनॉरिटी से कहना चाहता हूं कि सोचिए कि आपकी क्या हालत होगी इन लोगों की सरकार में। तो ये स्थिति है लॉ एंड ऑर्डर की। लेकिन कोई भी टेलीविजन चैनल, कोई भी अखबार yogi जी का पोस्टर लगा के वर्चुअल भी नहीं बनाएगा यूपी में जंगल राज, जबकि यूपी में गुंडा राज भी नहीं है। गुंडा राज से कहीं आगे जाके क्या इसी को राम राज कहते हैं? मैं फिर कह रहा हूं, जहां जहां बीजेपी शासित सरकार है वहां वहां लॉ एंड ऑर्डर की बुरी स्थिति है और सबसे ज्यादा एससी, एसटी, ओबीसी और माइनॉरिटी के लोग मारे जा रहे हैं और लगातार हत्याएं हो रही है। लॉ एंड ऑर्डर के धत्ता बताते हैं। सोचिए, जातिवाद अपने चरम पर होता है, इसीलिए कहते हैं एक तो करेला उस पर से नीम चढ़ा। जो लोग जातिवाद के मद में डूबे हुए होते हैं, जो जाति अहंकार में डूबे होती है, जो पावर के अहंकार में डूबे होते हैं, और जब उनकी सत्ता आ जाए तो वो इसी तरह से कोहराम मचा देते हैं। तो बीडी वाजपेयी नाम के रेलवे के बड़े अधिकारी और उनके बेटे की हत्या की गई है, घर में घुसकर गोली मारी गई है। लखनऊ में मुख्यमंत्री आवास से थोड़ी ही दूर पर उनका आवास है और घर में घुसकर दिन दहाड़े, यूपी की राजधानी लखनऊ की यह घटना है। लेकिन मैं दावे के साथ कह रहा हूं कि कोई मीडिया चैनल इस पर बहस नहीं करेगा, कोई yogi जी से इस्तीफा मांगने की हिम्मत नहीं करेगा। और इसलिए मैं कहता हूं इस देश की मीडिया जो है वो बिकाऊ ही नहीं है, जातिवादी मीडिया है, कास्टिस्ट मीडिया है, डरपोक मीडिया है। शायद इसलिए रवीश ने कहा है कि इस देश में लोकतंत्र का हत्यारा इस देश की मीडिया है। और इसलिए रोहिणी सिंह ने जो कहा है कि तमाम नेताओं को मीडिया से पार पाना होगा, अगर आप मीडिया को नहीं हरा पाएंगे तब तक आप MODI को नहीं हरा पाएंगे, क्योंकि MODI ही इस देश का मीडिया है। और जो आम लोग हैं उनके दिमाग में सिर्फ हिंदू मुस्लिम डाला जा रहा है। और यूपी में जो गुंडा राज है उसी को डैमेज कंट्रोल करने के लिए कभी मुख्तार अंसारी तो कभी अतीक अहमद जैसे काम किए जा रहे हैं। मैं फिर कह रहा हूं, इस देश के ईमानदार पत्रकारों को कम से कम जब नाव में छेद होगी सब मरेंगे बारी बारी से, इसलिए किसी के लिए भी गुंडा राज ठीक नहीं है। कानून का राज हो, लॉ एंड ऑर्डर हो, सबको न्याय मिले। और yogi सीएम yogi आदित्यनाथ के पास खुद अनुभव है, वो एफआईआर करते घूमते हैं, उनके ऊपर एफआईआर हुआ था। सोचिए अब इस जब ब्राह्मणों की जिस तरह से हत्या हो रही है वहाँ एससी एसटी ओबीसी और माइनॉरिटी की क्या हालत होगी आप कल्पना कर सकते हैं। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया दीजिए, क्या इस देश की मीडिया की इतनी औकात है कि वो yogi आदित्यनाथ से सवाल पूछ ले, उनके इस्तीफे की मांग कर ले, उनके खिलाफ खबर चला दे, उन पर कोई बहस कर ले? ऐसा नहीं होगा। ये तमाम सवाल पूछे जाएंगे जब कोई S C S T OBC minority का मुख्यमंत्री होगा या गैर बीजेपी का मुख्यमंत्री होगा। सुशांत सिंह को न्याय मिले, उसकी जांच हो, लेकिन जिस तरह से रिया चक्रवर्ती के बहाने दरअसल खबरें दिखाई जा रही है वो सुशांत सिंह के लिए नहीं है, वो udhav thackeray कांग्रेस एनसीपी की जो सरकार है उसको डैमेज करने के लिए। अगर कोई akliesh mayawati का भी यूपी में सरकार होती तो उनकी धज्जियां उड़ा देती है मीडिया, फोटो ला के चलाती जंगल राज, जंगल राज के नेता। तो आप लोग को समझना पड़ेगा कि मीडिया जो है उसका क्या चरित्र है, वो घोर जातिवादी और कास्टिस्ट मीडिया है। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।